नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं आपका दोस्त पवन मोरल आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार SSC Adda 247 YouTube channel पर। उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे बच्चों, और बहुत ही शानदार सी आज की क्लास होने वाली है, जहां पर प्यारे साथियों मैं आपको कराने वाला हूं बहुत शानदार सी क्लास। और उस क्लास में आज का टॉपिक होगा भारत में प्रथम पुरुष। और अगर क्लास पूरी हो जाती है बच्चों तो इसके बाद हम दूसरे टॉपिक की तरफ भी मूव करेंगे, भारत में प्रथम महिलाएं। तो सभी बच्चे एक बार प्यारे बच्चों जल्दी से वीडियो के लिंक को कॉपी करो और तुरंत शेयर कर दीजिएगा। कौन कौन बच्चे हमारी क्लास में आ चुके हैं? मधु आ चुके हैं, संध्या आ चुके हैं, किट्टू आ चुके हैं, नानू जी आ चुके हैं, और बच्चों कल्पना, नानू, नवीन गुजर, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, मनीष सोनी, मुस्कान चौधरी और बच्चों सतीश तिवारी, सभी आप बच्चों का स्वागत है आपके अपने परिवार में बच्चों। और आज एक बहुत शानदार सी क्लास जहां पर हम करेंगे प्यारे साथियों भारत में प्रथम पुरुष। अगर आपके पेपर में क्वेश्चन आना होगा तो वो इन्हीं क्वेश्चनों से आएगा बेटा। ये 50 क्वेश्चन होंगे और ये 50 question very very most important होंगे आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब बच्चे आज इनका बिल्कुल सटीक और एकदम सही जवाब देंगे बच्चों। अगर कोई ऐसा लगता है कि ये पॉइंट तुम्हें नहीं आता तो उसको आप लोग समझिएगा, अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा। मैं कह रहा हूं आज की क्लास आपकी रामबाण साबित होगी एग्जाम वाले दिन। एक बच्चा बोल रहा सर मेरा भी नाम ले लीजिएगा, अंजलि का भी नाम ले लिया, सालू का भी नाम, सचिन चौधरी का भी नाम, सलोनी का भी नाम, शोभा का नाम, ड्रीम ट्रिप का भी नाम, किट्टू का नाम, यूपीएससी लवर का भी नाम, संजना का, अंजनी का, कल्पना, मोती कुमारी का, यूपीएससी लवर, सबका नाम ले लिया है। इससे ज्यादा नाम नहीं लेने और बाद में नाम ले लेंगे, ठीक है। तो बच्चों अगला पॉइंट अमित कुमार जी आ चुके हैं, कह रहे हैं सर जी रिकॉर्डेड क्लास है, बगला गए हो गया। आज 18 जनवरी है प्यारे साथियों, आपको बता दूं बहुत ही शानदार क्लास होने वाली है और टॉपिक आपकी स्क्रीन पर ये रहा। पहला ही टॉपिक आपकी स्क्रीन पर लेके आऊं उससे पहले कह दूं जो बच्चा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो फटाफट एक बार चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कुमारी प्रियंका चौधरी जी फटाफट जल्दी से आपको क्या करना है, चैनल सब्सक्राइब कर लो, जो भी बच्चे ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है। चलिए, अरे नाम लेने से सिलेक्शन नहीं होते, वरना तो मैं डेली पहले आपके अगर नाम नाम लिया करता हूँ, हेलो ये बच्चे हैं इन सबका हम नाम लेते हैं। नाम लेने से की फायदा होता भाई। पवन कुमार आओ जरा। तो प्यारे साथियों आपको बता दूं पहला सवाल, और आज की क्लास रहेगी हमारी बिना ऑप्शन की, ये बात ध्यान रखना, आज की क्लास बिना ऑप्शन की है। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? ये बोलो क्या सवाल आ गया गुरुजी। ये सवाल आपके कहां कहां पूछा गया ध्यान रखो। ये सवाल आपका सीजीएल में पूछा जा चुका है, सीएचएसएल में पूछा जा चुका है, जीडी 2022 के एग्जाम में आ चुका है। यही एक सवाल कि बताइए भारत में प्रथम प्यारे बच्चों प्रथम गवर्नर जनरल कौन हुआ करता था? तो जल्दी बस बताओ। हाँ कल रिकॉर्डेड क्लास थी, अब जरा इस प्रश्न का जवाब दीजिए। भारत में अगर मैं प्रथम गवर्नर जनरल की बात करूं तो बच्चों भारत में प्रथम गवर्नर जनरल थे लॉर्ड विलियम बेंटिंक। ये ध्यान रख लीजिएगा, वो कौन थे प्यारे साथियों? Lord William Bentinck. आज मैं आपको लॉर्ड विलियम बेंटिंक के बारे में भी दिखाऊंगा कौन थे लॉर्ड विलियम बेंटिंक। तो बच्चों ये रहे आपके लॉर्ड विलियम बेंटिंक, ये रहे देखो, ये है लॉर्ड विलियम बेंटिंक, जिन्हें का सॉरी, लॉर्ड विलियम बेंटिंक, इन्होंने भारत में दो काम किए थे और इनमें से एक पहला काम जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको बताना है सती प्रथा को बैन कब किया गया था? सती प्रथा को प्रतिबंध कब किया गया था? बताओ बच्चों। एक नंबर पक्का है आज की क्लास से, एक नंबर बिल्कुल पक्का है आज की क्लास से। अगर तुमने ये पूरी क्लास कर ली तो एक नंबर तुम्हारा पक्का है। मैंने सवाल पूछा है कि सती प्रथा को कब बैन किया गया था, जवाब दो। सती प्रथा को कब बैन किया गया था? इस प्रश्न का जवाब है किसी के पास? लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा सती प्रथा। सबसे पहला जवाब और सही जवाब दिया लक्ष्मी गुप्ता ने। लक्ष्मी गुप्ता और शिवानी कौर जी आपका गलत हो गया क्योंकि आपने अठारह सौ अट्ठाईस दिया है। इसका सही जवाब होगा अठारह सौ उनतीस, यानी कि राजा राम मोहन राय के सहयोग से अठारह सौ उनतीस में भारत में क्या हुआ था? सती प्रथा को बैन किया गया था। तो अठारह सौ उनतीस आपका बिल्कुल सही होगा मेरी प्यारी गुड़िया, बिल्कुल सही जवाब हो गया। अगला देखिए, अगला सवाल क्या कह रहा है? अगला सवाल कह रहा है भारत का अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय कौन था? भारत का अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय एक ही आदमी रहा है। बच्चों फिर से बता दूं आपको, अंतिम गवर्नर जनरल है और प्रथम वायसराय है। पूरी डिटेल आपको बताऊंगा इनके बारे में। थोड़ा सा बताइए गुरुजी ये कौन थे कि जो भारत के अंतिम गवर्नर जनरल रहे हों और फर्स्ट वायसराय रहे हों। तो बेटा ये कौन थे? तो आप सब में से अगर किसी को ना पता हो तो लिख लो गुरुजी, ये रहे थे आपके लॉर्ड केनिंग। कौन रहे थे? लॉर्ड केनिंग रहे थे। अब बच्चों आप अच्छे तरीके से जानते हैं लॉर्ड केनिंग से रिलेटेड कौन कौन से पॉइंट पूछे जाते हैं। ये रहा लॉर्ड केनिंग और बच्चों ये रहा लॉर्ड केनिंग का चेहरा, आप इनको भी देख लीजिएगा साथ के साथ। ये लॉर्ड केनिंग का चेहरा है, इनको भी आप देख लीजिएगा। जरा आपसे एक बात और बता दूं बच्चों, हमारी इस क्लास को देखकर कई बच्चे तो भग जाएंगे, यार गुरुजी तो ऑप्शन से करवा ही नहीं रहे, मैं कैसे तुक्का मारूं, इसका ए होगा इसका बी होगा। बच्चों आज की क्लास ये उन सभी बच्चों के लिए है, मैं फिर से बता दूं, जो पहले से तैयारी कर चुके हैं या जिन्होंने तैयारी नहीं भी की है, कुछ एक्स्ट्रा सीखना चाहते हैं, तो ये क्लास उनके लिए, उन बच्चों के लिए नहीं। अरे यार ऑप्शन नहीं है मैं तो जा रहा हूं, आप जा सकते हो। मैं बिल्कुल साफ कहता हूं, ऐसे कोई कहता नहीं है, लेकिन मैं कह रहा हूं अगर आपको तुक्काबाजी करनी है तो आप जा सकते हैं, और अगर कुछ सीखना है तो मेरी क्लास में आप लोग रुक सकते हैं। देखो दोस्तों, आपको तीन बातें मैं यहाँ पे बता के चलूंगा, जिनमें से पहला पॉइंट क्या होगा, विधवा विवाह पुनर्विवाह। लिख लो दोस्तों, विधवा विवाह पुनर्विवाह। विधवा विवाह पुनर्विवाह कब पास हुआ था? तो आप लिख लीजिएगा अठारह सौ छप्पन में। विधवा विवाह पुनर्विवाह कब पास हुआ गुरुजी? अठारह सौ छप्पन में। दूसरा पॉइंट मैं आपको बता दूं मेरे प्यारे साथियों, दूसरा पॉइंट है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति बच्चों आपको बताना है कि ये क्रांति कहां से शुरू हुई थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहां से शुरू हुई थी, पहला सवाल। दूसरा आपको बता दूं, दूसरा पॉइंट सुनिए, high court act, high court act कब पारित हुआ था? भारत में आईपीसी एंड सीआरपीसी ये किसके समय में लागू हुई थी? ऐसे ऐसे जब सवाल पूछता है ना एग्जामिनर तो दिमाग की दही बन जाती है, यार ये तो किसी ने पढ़ा ही नहीं थे। तो मैंने एक सवाल आपसे पूछा है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहां से शुरू हुई थी, इसका जवाब है क्या तुम्हारे पास? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहां से शुरू हुई थी, इसका जवाब है क्या तुम्हारे पास? तो मेरा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो शुरू हुई थी ये मेरठ से शुरू हुई थी। कहां से? आपको बता देना चाहता हूं, ये जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी ये हमारे मेरठ की पावन धरती से शुरू हुई थी बच्चों, ठीक है। ये बात आपको बता दूं, आज की क्लास तुम्हें थोड़ी सी मुश्किल लगेगी, और क्यों? क्योंकि आज ऑप्शन नहीं होंगे, तुम तुक्का नहीं मार पाओगे आज तो। भैया सिर्फ गुरुजी आज पता नहीं क्या लेके आए, भैया तुम्हारे लिए तो लेके आया हूं। भारत का अंतिम वायसराय कौन है? यार गुरुजी ये क्या सिस्टम है, कभी गवर्नर जनरल ले आते हो, कभी वायसराय ले आते हो, क्या पढ़ा रहे हो आज तुम? भैया आज तुम्हारे जो डाउट है ना कि कौन गवर्नर जनरल बना, कौन वायसराय बना, पहला कौन था, दूसरा कौन था, ये डाउट दूर कर दूंगा आज, ये डाउट दूर कर दूंगा। अंशु का पटेल, अनुषा पटेल जो तुम्हारा जो भी नाम है, प्यारी गुड़िया जल्दी से जवाब देना जरा, भारत का अंतिम वायसराय कौन था? गुरुजी ये तो मुझे नहीं पता, मुझे तो प्रथम का नहीं पता, ये तुम अंतिम भी पूछ लिए हो। अरे बबुआ आपको बता देना चाहता हूं ये कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। कौन थे बच्चों? Lord Mountbatten. आप लॉर्ड माउंटबेटन के बारे में अगर मैं बात करूं, इन्होंने गांधी जी को कहा था वन मैन बाउंड्री फोर्स। लिख लो बेटा, इन्होंने गांधी जी को क्या कहा था? वन मैन बाउंड्री फोर्स कहा था। एक बात और ध्यान रखना, जिस समय गांधी जी जिस समय सॉरी भारत आजाद हुआ था तो उस समय वायसराय कौन रहा है? तो बेटा लॉर्ड माउंटबेटन रहा है। अगर मैं बात करूं भारत की आजादी की डेट क्या है, तो आप अच्छे तरीके से जानते हो हमारा भारत देश कब आजाद हुआ, तो हमारा भारत देश 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के दिन आजाद हुआ, ये भी आप अच्छे से जानते हैं। इसका मतलब जब भारत देश आजाद हुआ था तो उस समय जो गवर्नर जनरल रहे हैं वो लॉर्ड माउंटबेटन रहे हैं। कौन रहे हैं बच्चों? लॉर्ड माउंटबेटन रहे हैं। अगला पॉइंट आप अच्छे तरीके जानते हैं, लॉर्ड माउंटबेटन को भी देख लीजिएगा, ये लॉर्ड माउंटबेटन को भी देख लीजिएगा। अच्छा ये बताओ, विदाउट ऑप्शन क्लास आपको कैसी लग रही है कि मैं आपको डिटेल साथ के साथ बताता चल रहा हूँ? सच बताना यार, यहाँ पे लगभग 500 बच्चे देख रहे हैं, मुझे 500 के 500 का ही कमेंट चाहिए कि बिना ऑप्शन की जो क्लास है मैं चाहता हूं, वरना तुक्का तो आप लगा ही सकते थे कि इसका ए इसका भी। आज आपको कैसा लग रहा है ये बताओ जरा। ये स्टेटिक जीके का जो पोर्शन है इसमें आप एक नंबर आज लेकर जाएंगे, ये क्लास आपको कैसी लग रही है ये बता दो जरा, जल्दी करके बताएंगे बच्चों। बताइए दोस्तों ये कैसा लग रहा है आपको? देखिए अगर ऑप्शन होते तो तुम लोग तुक्का भी लगा सकते थे, सर इसका ए है, इसका बी है, इसका सी है, लेकिन आज ऑप्शन नहीं है, आपको ना थोड़ा दिमाग चलाना पड़ेगा यार, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट देखिए, अगला पॉइंट क्या है बेटा, अभी तक जवाब नहीं आया सबका, बहुत बढ़िया। अगला सवाल देखिए, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? जब भारत आजाद हुआ तो भैया उस समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे, ये आपको बताना होगा। विदाउट ऑप्शन मैं आज पढ़ाने वाला हूं दोस्तों, ये ध्यान रखो। स्वतंत्र भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? हैं गुरुजी, ये तो बड़ा खतरनाक सवाल आ गया, स्वतंत्र भारत के बताने, चलो ठीक है। तो भैया स्वतंत्र भारत, भारत कब स्वतंत्र हुआ, पहला सवाल। तो भैया जी भारत स्वतंत्र हुआ, अभी हमने आप तुम्हें बताया है कि भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस दिन शुक्रवार के दिन, आ, मतलब शुक्रवार के दिन हमारा देश क्या हुआ भैया, अंग्रेजों से आजाद हुआ और भारत और पाकिस्तान का डिवाइडेशन हुआ। आप अच्छी तरीके से जानते हैं दोस्तों। तो कौन थे? तो उनका नाम था सी राजा गोपालाचारी। क्या नाम था दोस्तों उन? सॉरी सॉरी, अगर भारतीय पूछे, अगर ये पूछे भारतीय, अगर आपसे पूछे भारतीय कौन थे, अंतिम प्रथम भारतीय पूछे, ठीक है, तो उनका नाम था सी राजगोपालाचारी, सी राजगोपालाचारी, ठीक है। और अगर आपसे पूछे अंतिम कौन थे जब भारत आजाद हो रहा था, तो भैया उस समय थे लॉर्ड माउंटबेटन। कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या आता है, अगला सवाल ये है सी राजगोपालाचारी वाला। देखो, स्वतंत्र भारत के प्रथम, स्वतंत्र भारत के प्रथम तथा अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल, मतलब भारत के कौन थे, ये है सवाल कंफ्यूज करने वाला। यहां बच्चे कहते हैं सर ये तो लॉर्ड माउंटबेटन था, ये तो हमने तुरंत पढ़ा है, इसके बारे में तो मुझे सारी चीजें पता है, ये थे लॉर्ड माउंटबेटन। नहीं, यही तुम गलती करवा रहे हो बच्चों कि जो स्वतंत्र भारत के, अरे भैया हम स्वतंत्र कब हुए, उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो भैया आपको बता देना चाहता हूं, एंड uh, बजरंग दल वाले भाई मेरे, ये कौन थे? तो ये थे आपके सी राजगोपालाचारी। कौन थे? सी राजगोपालाचारी जी, ये आपके रहे हैं बच्चों प्रथम भारतीय व अंतिम भारतीय। इनके बाद में कोई नहीं बना और इनसे पहले कोई भारतीय नहीं बना। ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। ये रहा सी राजगोपालाचारी, पूरा नाम आता है चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। ये इनका फोटो है, आप देख सकते हैं, बेचारे चादर ओढ़े खड़े हैं, सर्दी लग रही है। अगला पॉइंट देखो, प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो ये तो आप सभी जानते हैं कि हमारे देश के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे बच्चों, हैं? प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो बताइए भैया प्रथम राष्ट्रपति कौन है? चलो हम फोटो थोड़ा सा हटाए हैं बच्चों, यहां से हम थोड़ा सा फोटो हटाए हैं। बताओ जरा, हमने तुमसे पूछा है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे, जवाब दो दोस्तों।
बताओ भैया, प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? अरे भैया ये भी कोई पूछने वाली बात है गुरुजी, दुबकाओ या कुछ भी करो, वो तो हमारे देश के राष्ट्रपति हैं। नाम बात कर रहे हैं हम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की। किसकी बात कर रहे हैं? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की। अब अगर हम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की बात करें तो ये इकलौते ऐसे भारतीय हैं, ये इकलौते ऐसे भारतीय हैं जो दो बार राष्ट्रपति बने हों, जो दो बार राष्ट्रपति बने हों। ये दो बार क्या बने हैं बिटवा? ये दो बार राष्ट्रपति बने हो, ये बात ध्यान रखना। आपसे पूछ लेगा कि हमारे देश में एकमात्र व्यक्ति जो दो बार राष्ट्रपति बने हैं वो कौन थे? वो हमारे देश के भैया राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी थे। और ये भी आपको बता दूं, ये बिहार के रहने वाले थे। कहाँ के? बिहार के। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा बच्चों, बताइए अगला सवाल, भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? बताओ दोस्तों, भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे, जरा बताइए। First Muslim president of India. ये सवाल आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है जानना, और मैं चाहता हूं आपको आज की जो क्लास जो बिना ऑप्शन के तुम्हारा दिमाग के पर्दे आज खुल रहे होंगे, यार इसका ये भी हो सकता वो भी हो सकता, तुक्का नहीं लगेगा आज। तुक्के वाले आज गए, आज तुक्के वाले गए बच्चों कि भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे। देखिए मैं यहां पे लिखूंगा वैसे, लेकिन आप बताओगे तो थोड़ा सा अच्छा लगेगा। थैंक यू भाई बजरंग दल वाले भाई, thank you thank you thank you. आज जरा इस प्रश्न का जवाब दो, क्या आएगा? भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति की अगर हम बात करें तो आज तक भारत में बेटा कितने मुस्लिम राष्ट्रपति बने हैं? तो जिनमें पहले का नाम था जाकिर हुसैन। आप ध्यान रखिएगा, पहले का नाम जाकिर हुसैन। ये बात जो बेटा लिख रहा हूं इन्हें कॉपी में लिख लो नोट करके। आज तक कितने मुस्लिम राष्ट्रपति बने? पहले जाकिर हुसैन, दूसरे का नाम क्या था बेटा? दूसरे का नाम था आपका फखरुद्दीन अली अहमद, फखरुद्दीन अली अहमद, बात क्लियर होगी, अली अहमद। और तीसरे बने थे बेटा मोहम्मद हिदायतुल्लाह। कौन बने थे दोस्तों? मोहम्मद हिदायतुल्लाह। और चौथे कौन बने थे बेटा? आप सभी जानते हैं, एपीजे अब्दुल कलाम, एपीजे अब्दुल कलाम। ये आज तक भारत में कुल मुस्लिम राष्ट्रपति बने। अब बताओ, ऑप्शन वाली क्लास में क्या इतने सारे पॉइंट क्लियर हो पाते? ऑप्शन वाली क्लास में क्या इतने पॉइंट क्लियर हो पाते? नहीं हो पाते कभी भी। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं, भारत के पहले ऐसे राष्ट्रपति जिन्हें मिसाइल मैन कहा जाता है, भारत के ऐसे राष्ट्रपति जिन्हें मिसाइल मैन कहा जाता है वो कौन थे? जरा बताइए बच्चों। भारत के ऐसे कौन से राष्ट्रपति थे जिन्हें क्या कहा जाता है बेटा? मिसाइल मैन कहा जाता है। तो आपको बता दूं, देखो सबसे पहले बने जाकिर हुसैन, पहले मुस्लिम, दूसरे बने फखरुद्दीन अली अहमद, तीसरे बने मोहम्मद हिदायतुल्लाह, और बेटा चौथे कौन बने? एपीजे अब्दुल कलाम। ये बात ध्यान रखना। और मिसाइल मैन किसको कहा जाता है? ये कहा जाता है बेटा एपीजे अब्दुल कलाम को। किसको बोलते हैं? एपीजे अब्दुल कलाम को। ये अराजनीतिक राष्ट्रपति भी थे क्योंकि इनका राजनीति से कोई मतलब नहीं रहा है। चलिए, ये रहा जाकिर हुसैन साहब आगे, और ये रहा जाकिर हुसैन जी का फोटो। ये देखो जाकिर हुसैन जी कितने अच्छे लग रहे हैं, यहाँ पे चश्मे लगा हुआ है, बढ़िया लग रहे हैं। अगला देखो बच्चा, अगला सवाल क्या है? भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे?
भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? सवाल तो ये भी अच्छा है क्योंकि ऑप्शन नहीं है तो दिमाग के पर्दे खोलने पड़ेंगे। लेकिन पता है बात क्या है, आपको बताऊं, आज मैं मेरी क्लास में 700 बच्चे से ज्यादा देख रहे हैं और जवाब कितने दे रहे हैं? जवाब दे रहे हैं मात्र 208 बच्चे। इसका मतलब और सब लड्डू की तरह बैठे, मम्मी हम पे तो आता ही नहीं है ये सवाल, पापा हम नहीं जानते, आज पढ़ाने तो गुरुजी को वही बता देंगे जरा। हे बबुआ देखो जरा, भारत के प्रथम अगर बात कर रहा है उपराष्ट्रपति कौन थे, तो बेटा सुनिए, भारत आपको बता दूं उनका नाम था डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। क्या नाम था दोस्तों? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। पहला पॉइंट तो आप ये देख लीजिएगा, राधाकृष्णन जी थे। इनके बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा, थोड़ा सा डिटेल सुन लीजिएगा। ये एकमात्र ऐसे भारतीय हैं, इनके बारे में थोड़ा सा सुन लो। ये एकमात्र ऐसे भारतीय हैं जो दो बार उपराष्ट्रपति बने हों, दो बार उपराष्ट्रपति बने हों, प्लस एकमात्र भारतीय हैं ये एक बार राष्ट्रपति बने हों, एक बार राष्ट्रपति बने हों, और बिटवा उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न मिला हो, उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न मिला हो। ये बेटा ध्यान रखना, भारत में इकलौते ऐसे व्यक्ति हैं जो राष्ट्रपति भी रहे, उपराष्ट्रपति भी रहे। कल तो रिकॉर्डिंग क्लास थी गुरुजी, अरे यार आज पे आओ, कल पे क्यों जा रहे हो? अब यहां देखो, दो बार उपराष्ट्रपति रहे, एक बार राष्ट्रपति रहे, उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न मिला। और आपको यह भी पता होगा प्यारे बच्चों, जो हम लोग टीचर्स डे मनाते हैं वो भी इन्हीं की उसमें मनाते हैं, ठीक है। ये रहे आपके डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी, ये रहा डॉक्टर राधाकृष्णन जी का फोटो, आप देख लीजिएगा। पूरा मजा ना आ जाए क्लास में तब कहना, तब कहना कि हाँ गुरुजी आज हमें सब कुछ समझ में आ रहा है। आपको फोटो भी दिखा के चल रहा हूं इसलिए ताकि अगर तुम्हें कभी ये मैं आपसे पूछूं कि बताओ ये कौन है, गुरुजी ये तो हमें अखिलेश से लग रहे हैं। भैया बताओ फोटो पहचान लो, कल मान लो फोटो तुम्हारे पास में आ गया और मैं तुमसे पूछूं बताओ ये कौन है, गुरुजी ये तो हमें बाबा से लग रहे हैं। अबे कौन है भैया ये, ये तो बताओ। गुरुजी समझ में नहीं आ रहा कौन है ये, तो हमें ऐसा लग रहा है जैसा हमारे गांव के कोई बाबा जी हो। अरे बाबा जी तो है, कौन है ये, ये तो बताओ, इनका नाम तो बताओ। नहीं गुरुजी ये मत पूछो ये कौन है, लेकिन ये बाबा जी लग रहे हैं। अरे बाबू ये है कौन? नहीं गुरुजी मैं जानता तो हूँ लेकिन बता ही नहीं पा रहा हूँ ये कौन है, ये बाबा लग रहे हैं, हैं कौन भैया ये? तो प्यारे दोस्त इसलिए मैं तुम्हें बता दूं, तो हर्ष बताऊंगा बेटा कैसे करें दिल्ली पुलिस का बैच। तो ये जो बाबा जी आपको दिखाई दे रहे हैं ये हमारे देश के पहले उपराष्ट्रपति और दूसरे राष्ट्रपति, उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न, जिनका नाम था प्यारे बच्चों डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। अगला देखिए, अगला पॉइंट आपके सामने, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? ये तो आप सभी जानते हैं, ये हम तो सवाल नहीं बताएं तो छोड़ दें, आगे चलते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री आप सभी जानते हैं नेहरू जी थे। तो ये तो आप जानते हैं बेटा, इनको क्या पढ़ाने, तो हल्का सवाल हम छोड़ के आगे निकल गए। ये रहे नेहरू जी। अब हम मान लो तुम्हें इनका फोटो दिखाएं, ये कौन है? गुरु जी ये तो चाचा जी लग रहे हैं, लेकिन हम नहीं जानते ये कौन है। हम बताओ ये कौन है? हम नहीं जाना थे गुरु जी, हमको नहीं पता भाई ये कौन है। हम पूछे कौन है ये, गुरु जी हमको फोटो देखा नहीं लग रहा है। तो इसलिए मैंने प्यारे साथियों आपको इनके फोटो के साथ में मतलब स्लाइड के साथ में आंसर भी इसलिए लगा रहा हूं ताकि आप लोग याद कर सको, इन्हें देख के पहचान भी सको कि ये कौन है। कभी मान लो तुम्हें ये फोटो दिख जाए और आपसे पूछे ये कौन है, बताइए। नहीं गुरुजी हम तो नहीं पहचान पा रहे ये कौन है। और हम पूछे भारत के प्रधानमंत्री कौन थे पहले, गुरुजी नेहरू जी थे, और ये है कौन गुरुजी, इनका नहीं पता ये कौन है। तो बाबू इसलिए तुम्हें मैं इनके फोटो भी दिखा के चल रहा हूं, कभी आपका गलत ना हो जाए, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या कहता है, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री कौन थे? तो भैया जी इनके बारे में तो आपको बता दें थोड़ा सा, ये थे आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल। कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। चलो इनके बारे में हम थोड़ा सा बता देते हैं आपको, इनके बारे में थोड़ा सा आप बता देते हैं। पहले प्रणाम करते हैं एक बार, क्योंकि ये हमारे देश के लौह पुरुष कहलाने वाले एकमात्र भारतीय हैं, क्योंकि इन्हीं की वजह से भारत का एकीकरण हो पाया था। ये थे वीपी मेनन थे। और बच्चों आपको बता दूं, ये जो इन्हें सरदार का टाइटल मिला हुआ है ना, ये सरदार का टाइटल, इनका नाम तो वल्लभ भाई पटेल था। ये जो सरदार का टाइटल है ये महिलाओं के द्वारा दिया गया टाइटल है, यानी कि इसे ये बारदोली की महिलाओं ने दिया था। कहां पर दिया था बेटा? गुजरात में एक विद्रोह चल रहा था, बारदोली की महिलाओं ने ये टाइटल दिया था, ठीक है बच्चों। और आप बता देंगे सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिन्हें भारत का लौह पुरुष के नाम से भी जाना जाता है। अगर आपको ये क्लास अच्छी लग रही है तो सभी बच्चे एक बार वीडियो को थोड़ा सा आ, आ, शेयर वेयर कर दो बच्चों, अगर अच्छी लग रही है तो, नहीं तो कोई बात ही ना। अगला मर्जी तो तुम्हारी है भैया, हम तो तुम्हारी मर्जी पे चलते हैं। भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? First education minister of India. Bharat के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? ना ही गुरुजी हम नहीं जानत है, तो भैया नहीं जानत है तो इधर आवत है। ये थे अबुल कलाम आजाद जी। ये कौन थे बच्चों? अबुल कलाम आजाद जी। ये रहे शिक्षा मंत्री साहब आपके सामने। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा देने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? मतलब हम सिर्फ तुम्हें पहले पहले ही बताने हैं यार, ये कौन है? इनका नाम है तिवारी साहब। ये कह रहे हैं गुरुजी रिकॉर्डेड क्लास है। मुनि प्रसाद, भैया जरा इन्हें समझाइए बच्चों कौन सी क्लास है। पूजा दाइया कह रही है सर ये तो जो ना क्या बोलते हैं थोड़ा सा इरिटेट कर रहे हैं ये सवाल तो। हाँ इनके लिए कोई ट्रिक लिखा दूंगा, देखते हैं कोई और ट्रिक होगी तो इनकी। देखिए बच्चों, भारत के केंद्रीय मंडल से पहले व्यक्ति कौन थे जिसने इस्तीफा दिया था? अगर आप में से कोई होशियार बच्चा है तो मुझे बताइएगा जरा, कोई बच्चा बताइएगा ना इस प्रश्न का जवाब क्या आएगा। हाँ इनकी बुक भी कराऊंगा कौन कौन सी है, लेकिन मैं आपको ये बता दूं बच्चों इनका कौन थे, तो ये थे आपके श्यामा प्रसाद मुखर्जी, समझ रहे हो ना? वो कौन थे? श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे जिन्होंने इस्तीफा दिया था, ध्यान रखिएगा। श्यामा प्रसाद पहले भारतीय थे जिन्होंने इस्तीफा दिया था दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा। अगला देखो, अगला देखो, प्रथम चीफ ऑफ एयर स्टाफ कौन थे? बताइए बच्चों, ये जवाब दो जरा, इस प्रश्न का क्या आएगा।
बोलो भैया। अच्छा, यहाँ आपको तीन बातें और बतानी अगर आपको पता है तो। आपको बताना है थल सेना दिवस कब मनाते हैं? थल सेना दिवस हम लोग कब मनाते हैं? अगला आपको बताना है वायु सेना दिवस हम लोग कब मनाते हैं। एक आपको बताना है नौ सेना दिवस हम लोग कब मनाते हैं। इन तीनों के बारे में बताना बच्चों जरा, इन तीनों के बारे में बताना दोस्तों। बोलो बच्चों, मैंने आपसे एक सवाल पूछा, थल सेना दिवस हम लोग कब मनाते हैं, नौसेना दिवस कब मनाते हैं, वायुसेना दिवस कब मनाते हैं? बेटा ये सवाल आपके जीडी में आ चुका है एक। देखिए थल सेना दिवस आपका पंद्रह जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है, है ना। और अगर मैं बात करूं वायुसेना की तो ये आठ अक्टूबर के दिन सेलिब्रेट किया जाता है। नौसेना दिवस की बात करूं तो चार दिसंबर के दिन सेलिब्रेट किया जाता है। ये बात आप ध्यान रखो। इनके सारे के सारे लिख लो बेटा, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप। और ये थे एयर मार्शल थॉमस। अगला पॉइंट आपकी स्क्रीन पर ये रहा प्यारे बच्चों, स्वतंत्र भारत के प्रथम वायुसेना अध्यक्ष कौन थे? भारत के प्रथम वायुसेना अध्यक्ष कौन थे? जल्दी जल्दी बोलो भैया, वायुसेना अध्यक्ष कौन थे ये आपको बताना है। सर क्लास स्पीड से कराइए, चलो बच्चों स्पीड से करा देते हैं। एयर मार्शल एस मुखर्जी साहब थे। अगला पॉइंट देखो दोस्तों, भारत के प्रथम नौसेना अध्यक्ष कौन थे? भारत के प्रथम नौसेना अध्यक्ष कौन थे? थोड़ा तेज चलिए, अब हम तेज चलेंगे। तुम कह रहे हो भैया मंदे चल रहे हो तो हम तेज चल देंगे। तो भैया ये कौन थे गुरुवर? ये थे आपके vice admiral R D Katari साहब। अगला पॉइंट देखो दोस्तों, प्रथम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन बने थे? प्रथम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन बने थे? इस प्रश्न का जवाब दिया जाए। हमने तुमसे सवाल पूछा है कि प्रथम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन बने थे, first chief of army staff कौन थे? तो भैया जी ये कौन थे आपके अच्छे तरीके जानते हो, राजेंद्र सिंह जी। अगला देखिए बच्चों, अगला सवाल देखिए, स्वतंत्र भारत के प्रथम चीफ इन कमांडर कौन बने थे? चलिए थोड़ा तेज चल देंगे, कोई बात नहीं है। स्वतंत्र भारत के प्रथम चीफ इन कमांडर कौन बने थे? इसकी पीडीएफ आपको क्लास खत्म होने के तुरंत बाद मिल जाएगी। इसकी पीपीटी पीडीएफ आपको क्लास खत्म होने के तुरंत बाद मिल जाएगी बच्चों। चलो भैया तो बच्चों आपको बता दूं ये कौन थे दोस्तों, ये लिख लीजिएगा आप, जनरल करियप्पा साहब, जनरल करियप्पा साहब थे दोस्तों चीफ इन कमांडर। अगला देखिए, प्रथम फील्ड मार्शल कौन थे? ये सवाल ऐसे हैं डायरेक्टली जो कई बार पेपर में पूछे जाते रहे हैं और आप लोग आके बोलते हो यार हमें पढ़े तो हैं लेकिन समझ में नहीं आ रहा कहाँ पढ़े हैं, कैसे पढ़े हैं, लेकिन समझ में नहीं आ रहा। इसलिए मैं कहता हूँ जब भी मैं जो भी टॉपिक कराया करूँ बेटा, और ओम प्रकाश जी आप डेली आइए, आपका स्वागत है। तो ये कौन थे बच्चों? ये थे आपके जनरल मोनिक्सो, जनरल मोनिक्सो। अगला देखिए, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? बोलो भैया। हाँ रिकॉर्डेड बैच है, मिल जाएगा आपको, परेशान मत होइएगा। पहले आप ये बताओ कि लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, इसका जवाब दीजिए। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे ये बताओ जल्दी से। कोई बात नहीं, जल्दी आ जाओ आकाश कुमार। मैंने आपसे पूछा एक सवाल कि बताइए प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे। देखिए आपको बता दूं, हमारे देश में जो पहली लोकसभा बनी थी वो उन्नीस सौ इक्यावन बावन में बनी थी, यानी कि पहली लोकसभा जो बनी थी वो उन्नीस सौ इक्यावन बावन में बनी थी, आप समझते हैं। और लोकसभा में क्या था मेरे प्यारे साथियों, आपको बता देना चाहता हूं, लोकसभा में एक अध्यक्ष होता है, लोकसभा में एक अध्यक्ष होता है जिसको हम लोग बोलते हैं बच्चों जीवी मावलंकर, जीवी मावलंकर बोलते हैं दोस्तों, ये बात आप ध्यान रखना। हम क्या बोलते हैं उनको, एक जीवी मावलंकर थे। अगर मैं आपसे पूछूं कि प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी, लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन बनी थी बच्चों? लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन बनी है बताना, लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन बनी थी ये बताइएगा। अरे लाइव क्लास है, कोई रिकॉर्डेड नहीं है, पगला गए हो क्या? आपसे जो सवाल पूछ रहा हूं वो बताओ। किट्टू, अरे तुम्हारे फूफा जी तो हैं, वो तो बात सही है, बुआ जी को बुला लो जल्दी से। अब ये बताओ प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी ये बताओ जरा। लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? वीडियो को थोड़ा लाइक वाइक कर दीजिएगा। वो थी बच्चों मीरा कुमार। कौन थी? मीरा कुमार। और अगर मैं आपसे पूछूं दूसरी महिला कौन है, दूसरी महिला कौन है बच्चों, अगर मैं ये सवाल आपसे पूछूं कि दूसरी महिला कौन है, तो दूसरी महिला है सुमित्रा महाजन। कौन सी है दोस्तों? सुमित्रा महाजन, ये दूसरी महिला है। और अगर मैं आपसे पूछूं कि लोकसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, अगर मैं आपसे पूछूं कि लोकसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, लोकसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, ये बताना क्या होगा? लोकसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? बुला लो भाई बुआ जी को, जल्दी बुलाइएगा। लोकसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? फूफा जी तो आ गए तुम्हारे, बोलो भैया जल्दी से। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो भैया जी आपको बता दूं, लोकसभा के आ... <laughs> ये ओम बिरला जी है। कौन है बच्चों? ओम बिरला। हद कर रखे यार, पूपा पूपा, ठीक है, हमेशा पूपा। अरे पढ़ाई पे ध्यान दो। चलिए, तो ये रहे आपके गणेश वासुदेव मावलंकर, शॉर्ट में हम लोग बोलते हैं जीवी मावलंकर, ठीक है। ये रहे जीवी मावलंकर जी के फोटो विचारोगे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे, इनके बारे में थोड़ा सा बताइएगा। भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त, देखिए अगर मैं चुनाव आयोग की बात करूं तो बेटा ये आपके अनुच्छेद नंबर 324 में आता है। अगर मैं चुनाव आयोग की बात करूं तो 324 से लेकर 329 तक चुनाव आयोग आता है। पहला सवाल तो ये सुन लीजिएगा। और दूसरा सवाल आपको बता दूं, दूसरा सवाल आप सुन लीजिएगा रवि कुमार शर्मा, यहां देखो 324 से 329 तक आता है। पहला सवाल मुझे ये बताओ, मतदाता दिवस कब मनाते हैं? मतदाता दिवस हम लोग कब मनाते हैं? वोटर डे हम लोग कब मनाते हैं? पहला सवाल। दूसरा सवाल आपको बताना है बेटा, पहले तो सुकुमार सेन थे, सबको पता है कौन थे? सुकुमार सेन साहब पहले मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं, ठीक है। और मतदाता दिवस हम लोग कब मनाते हैं, तो जिसको ना पता हो वो लिख लीजिएगा गुरुवार, इन्हें 25 जनवरी को मनाते हैं। 25 जनवरी को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। देखो दोस्तों फिर से आपको बता दूं, अगर यही क्लास ऑप्शन वाली होती और चाहे क्लास रिकॉर्डिंग भी होती तो ये हजार बच्चा पार होता, समझ रहे हो ना। आज मुझे ये पता लग गया कि पढ़ने वाले मेरी क्लास में सिर्फ सात सौ आठ सौ ही आते हैं, समझ रहे हो ना। बाकी तो ये कि ऑप्शन पे चलो पवन सर की क्लास चले, तुक्का मार के आते हैं, तुक्का मारी वाले आज बच्चे खत्म, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा बच्चों, ये थे सुकुमार सेन, ये आए सुकुमार सेन जी, कितने मेहनती काम कर रहे हैं बेचारे। अगला देखिए, भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो भैया जी अगर मैं प्रथम मुख्य न्यायाधीश की बात करूं तो दो बताना, एक तो ये कि प्रथम कौन थे, एक ये कि वर्तमान में कौन है। भाई एक तो आपको बताना है कि प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे, एक आपको बताना है कि वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश कौन थे। जल्दी से बताइएगा इन दोनों प्रश्नों का जवाब क्या आएगा। आज पहली बार मैं तुमसे प्रोसेस पहली बार तुमसे एक प्रोमिस करके जा रहा हूं कि मैं आपको आज क्लास खत्म होने के तुरंत बाद ही पीडीएफ दे दूंगा, ठीक है। चलो भैया सूरज कुमार जल्दी से बताइएगा। आपको बता दूं कि पहले मुख्य न्यायाधीश जो थे, तो प्यारे बच्चों पहले मुख्य न्यायाधीश थे हीरालाल जे कानिया। कौन थे बच्चों? हीरालाल जे कानिया। ये बात आप सुन लो, पहले थे हीरालाल जे कानिया और वर्तमान में कौन है? डी वाई चंद्रचूड़। कौन है दोस्तों? डी वाई चंद्रचूड़। ये लिख लो। अगर आपसे कुछ है कि वर्तमान में कौन है, पहले कौन थे, तो मैं सब कुछ क्लियर करके चल रहा हूं। मैं पहले एक राज गुरुजी वो तो धनवंतरी थे, अरे मान जाओ मान जाओ मेरे प्यारे लाडलो, वो थे जस्टिस हीरालाल जे कानिया। ये रहे हीरालाल जे कानिया जो हमारे पहले जज थे, मुख्य न्यायाधीश थे, ठीक है। और अगला पॉइंट ये देखिए, अच्छा एक बात और बताओ, मुख्य न्यायाधीश की सैलरी कितनी होती है?
मुख्य न्यायाधीश की सैलरी कितनी होती है? मुख्य न्यायाधीश की अगर मैं आपसे पूछ रहा हूं कि इनकी सैलरी कितनी होती है तो क्या जवाब आएगा आपका? मुख्य न्यायाधीश की सैलरी कितनी होती है जरा बताओ। थोड़ा लाइक करो एक बार वीडियो को और मुख्य न्यायाधीश की सैलरी बताइए कितनी होती है। नहीं पता तो लिख लो, मुख्य न्यायाधीश की जो सैलरी होती है बेटा वो होती है दो लाख अस्सी हजार रुपए। कितनी होती है? दो लाख अस्सी हजार रुपए होती है, ये बात आप ध्यान रखो। कितनी होती है? दो लाख अस्सी हजार रुपए। नहीं, दो लाख पचास हजार तो अन्य न्यायाधीश की होती है। अगला देखिए, स्वतंत्र भारत में जन्मे उनतीस सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? यानी कि भारत के वो न्यायाधीश जिनका जन्म भारत की आजादी के बाद हुआ हो। सवाल का मतलब ये कहना चाह रहा है कि भारत के वो न्यायाधीश बताइए जिनका जन्म, अरे दो लाख पचास हजार अन्य की होती है। सैलरी पता नहीं है, कोई बात नहीं, रस्मी आप उन्हें लिख लीजिएगा। स्वतंत्र भारत में जो जन्मे हैं, जिनका जन्म हुआ है बेटा उनतीस सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, बाबू वो कौन थे तो लिख लीजिएगा, ये थे आपके सोरेस होमी, सोरेस होमी कपाड़िया साहब, जिनका जन्म भारत की आजादी के बाद हुआ। क्योंकि आप देख सकते हैं हमारा भारत आजाद हुआ पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को और बच्चों इनका जन्म हुआ है उनतीस सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, यानी कि ये पहले ऐसे न्यायाधीश हैं जिनका जन्म आजादी के बाद हुआ हो। आजादी कब है आपको पता लग गई, और बेटा इनका जन्म कब हुआ है ये भी तुमको पता लग गया, यानी कि आजादी के लगभग लगभग डेढ़ महीने बाद ये पैदा हुए हैं। ठीक है, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह आएगा बच्चों। अगला सवाल देखिए, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम न्यायाधीश बनने वाले अध्यक्ष कौन थे? उससे पहले मैं तीन चार बात आपसे पूछूंगा। ये बताओ अंतर्राष्ट्रीय न्यायाधीश का कार्यकाल कितना होता है? पहला सवाल, अंतर्राष्ट्रीय न्यायाधीश का कार्यकाल कितना होता है, पहले तो ये बताओ अंतर्राष्ट्रीय न्यायाधीश का कार्यकाल कितना होता है, इसका हेड ऑफिस कहां पर है, यानी कि इनका मुख्यालय कहां पर है। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि जो इंटरनेशनल कोर्ट है इनका हेडक्वार्टर कहां पर है, ये बताओ। ये दोनों सवाल आपको बताने हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय न्यायाधीश कौन थे, पहला सवाल। दूसरा आपको बताना है मेरे प्यारे बच्चों कि इनमें न्यायाधीश का कार्यकाल कितना होता है। तीसरा सवाल, इनका हेड हेडक्वार्टर कहां पर है, बताओ। अब एक बच्चे ने कहा है आशीष ने चार साल, एक ने कहा छह साल, अभी तक किसी का सही नहीं आया। वैसे एक दो का सही आया, मैं नाम नहीं ले पाया उनका, उनका कमेंट्स तेज चलने की वजह से। बेटा कार्यकाल होता है नौ वर्ष का। जो चार वर्ष और पांच वर्ष वाले हैं ना वो तो लट्टू की तरह घूम गए, वो तो लट्टू की तरह घूम गए दोस्तों। और मुख्यालय कहां पर है इनका? हैग में। और हैग कहां पड़ता है बेटा? नीदरलैंड में। कहां पड़ता है? नीदरलैंड में पड़ता है। अरे अगर मैं वन लाइनर लाता तो ये सब चीज बताने की मुझे कोई आवश्यकता ना पड़ती। और पहले न्यायाधीश कौन थे भैया? नागेंद्र सिंह जी। कौन थे दोस्तों? नागेंद्र सिंह थे। अगला देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन बने थे? The first president of the Indian National Congress. जरा बताइएगा इस प्रश्न का जवाब क्या होएगा, बताइएगा जरा।
एक मिनट में जितने बच्चे देख रहे हैं उतने बच्चे वीडियो को लाइक कर सकते हैं क्या मेरे लिए? मैं अगर आपसे पूछूं कि भाई ये आपके गुरु ने पूछा है आपसे कि आप लाइक करेंगे नहीं करेंगे, तो आप क्या करेंगे नहीं करेंगे, मैं आपसे पूछ रहा हूं, बताओ बच्चों, बोलो दोस्त। हो गया भैया सबका? मैंने कहा था लाइक कर देंगे सभी बच्चे, नहीं माने यार तुम लोग बात, कोई बात नहीं दोस्तों। तो आपको बता दो, सबसे पहले कांग्रेस, कांग्रेस की स्थापना हुई 28 दिसंबर अठारह को। कब हुई दोस्तों? 28 दिसंबर अठारह को। कांग्रेस की स्थापना का श्रेय किसको जाता है? तो स्थापना का श्रेय जाता है बेटा ए ओ ह्यूम। इनका पूरा नाम था एलन ऑक्टोवियम ह्यूम। आप फिर सुन लीजिएगा, इनका नाम क्या था? इनका नाम था ए ओ ह्यूम, और ए ओ ह्यूम का ही नाम होता है बेटा एलन ऑक्टोवियम ह्यूम। ये बात आप ध्यान रखिएगा। और आपको बता दूं मेरे प्यारे साथियों, इसकी जो अध्यक्ष बनने वाले थे उनका नाम था डब्ल्यू सी बनर्जी, और पूरा नाम होता है बेटा व्योमेश चंद्र बनर्जी। कांग्रेस के पहले सम्मेलन में ध्यान रखना, कुल मिलाकर बहत्तर लोगों ने भाग लिया था। कितने लोगों ने? बहत्तर लोगों ने भाग लिया था। अच्छा, एक बात मैं सवाल आपसे पूछना चाहूंगा भाई, अठारह सौ पिचासी से लेकर और उन्नीस सौ सैंतालीस तक कांग्रेस में कितनी महिला अध्यक्ष बने? इस सवाल का जो बच्चा सही जवाब देगा उनका नाम लिया जाएगा। अठारह सौ पिचासी से उन्नीस सौ सैंतालीस तक कांग्रेस में कितनी महिला अध्यक्ष बनी? ऑप्शन में दे रहा हूं, ऑप्शन चार, पांच, छह, सात या आठ। बताओ बेटा, ऑप्शन आपके सामने है कि अठारह सौ पिचासी से उन्नीस सौ सैंतालीस तक कांग्रेस में कुल कितनी महिलाएं अध्यक्ष बनी हैं, जरा बताइए बच्चों। मैंने पूछा आपसे चार, पांच, छह, सात, आठ, कितनी महिलाएं अध्यक्ष बनी हैं जरा बताओ तो। चलान कटने के लिए तैयार है बच्चों एक दो का। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, कट गया चलान बहुत बच्चों का।
मैंने आपसे पूछा है कि हमारे देश में जब तक आजाद हुआ और कांग्रेस की स्थापना से कुल मिलाकर कितनी महिलाएं अध्यक्ष बनी, तो तुम्हारा जवाब आ रहा किसी का चार, किसी का पांच, किसी का छह। अरे आपको बता दूं बच्चे, जवाब मत दो क्योंकि ऑप्शन सारे गलत हैं, ऑप्शन सारे गलत हैं। कुल मिलाकर तीन महिला अध्यक्ष बनी थी। कितनी बनी थी? तीन। आपको बता दूं, एक महिला बनी 1917 में जिनका नाम हुआ करता था एनी बेसेंट। एक महिला बनी उन्नीस सौ पच्चीस में जिनका नाम हुआ करता था सरोजनी नायडू। एक हुआ करती थी 1933 में जिनका नाम था नेलनी सेन गुप्ता। नाइन के पहले कोई बनी, नाइन के बाद में कोई बनी। और ये ध्यान रखना, महिलाएं बनी हैं आठ आठ साल के बाद। आठ जोड़ो आठ जोड़ो, 1917 में आठ जोड़ो पच्चीस, पच्चीस में आठ जोड़ो तैतीस, यानी आठ आठ साल पे एक महिला बनी है। और तुम में से आधे लड़कों का कट गया चलान, आधी लड़कियों का कट गया चलान, क्योंकि तुम में से आधे बच्चों का जवाब आ रहा आठ। आठ कोई महिला बनी नहीं थी, तीन महिला बनी है। कब कब बनी है आपके सामने रख दिया। अगला सवाल स्क्रीन पर ये रहे व्योमेश चंद्र बनर्जी साहब, ये रहे बेचारे। अगला देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? ये भी सवाल अच्छा है, ये भी सवाल अच्छा है। देखिए अगर मैं बात करूं, आपसे पूछेगा प्रथम ईसाई भी पूछ सकता है। अगर आपसे ये पूछे कि प्रथम ईसाई कौन थे, तो भैया प्रथम ईसाई की अगर मैं बात करूं तो जॉर्ज यूले साहब थे। कौन थे? जॉर्ज यूले, यूले, जॉर्ज यूले थे। और प्रथम मुस्लिम कौन थे? तो ये थे बदरुद्दीन तैयब जी। कौन थे लाडलो? बदरुद्दीन तैयब जी। ये कौन थे? ध्यान रखना, ये थे बदरुद्दीन तैयब जी। ये बात आप अपने दिमाग में बिठा लो। कौन थे लाडलो? बदरुद्दीन तैयब जी। अगला देखिए, अरे इंदिरा गांधी कौन है बच्चा? ये इंदिरा गांधी और सरोजनी नायडू वाला पहले मैं इनको देख तो लूं, ये आज इनका दिमाग तो देख लूं। ये है, इनका नाम है हेमंत ऑफिशियल। इन्होंने कहा है गुरुजी गलत, आप ये बताओ कि इंदिरा गांधी और सोनिया गांधी भी तो बनी है। अरे प्यारे बच्चों, वो आजादी से पहले नहीं बनी है। मैं आजादी से पहली बात कर रहा हूं, आजादी के बाद बनी है वो दोनों महिलाएं। कहां है तुम्हारा दिमाग? भूल जाते हो छोटी छोटी बातें यार, पहले भी सवाल पूछ चुका हूं। तो भैया ये कौन थे? बदरुद्दीन तैयब साहब थे। अगला देखिए, अगला देखो, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सम्मेलन में संगठन का प्रस्ताव पेश करने वाला पहला भारतीय कौन था या पहला व्यक्ति कौन था, जरा बताइएगा। एक बार आजा आजा, दे दो जवाब, आओ आओ दो जवाब आइए। तो प्यारे बच्चों आपको बता देना चाहता हूं, वो थे आपके हसरत मोहानी साहब। ये फोटो देखकर मुझे पता लग गया ये कौन थे दोस्तों, ये थे हसर, हसरत मोहानी साहब। ये देखिए, जैसे फोटो देखकर मैं पहचान लेता हूं ना, शायद आप लोग पहचानते हो नहीं पहचानते, मेरे को तो नहीं जानकारी, लेकिन फोटो देखकर पहचान लिया करो। इस बार नहीं फंसे हम गुरुजी, हाँ फंस गए आप लोग। अगला देखिए, अरे बच्चों अगला फोटो देखिए, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? फोटो देखकर पहचान करो ये कौन थे। गुरुजी ये तो हमको बाबूजी लग रहे हैं, कोई ये तो महाराज जी लग रहे हैं मुझे, लेकिन ये बताइए ये है कौन, हम पूछ रहे हैं इनका नाम बताइएगा। हम तुमसे पूछे हैं कि नोबेल पुरस्कार सबसे पहले किसको मिला। गुरुजी पढ़े तो हैं लेकिन समझ में बात नहीं रही, ये है कौन बाबा जी, समझ में नहीं आ रहा मामला। अरे इन बाबा जी का नाम तो बताओ क्या है।
एक बार आजा, बताओ जल्दी से। ये बाबा जी का नाम तो बताइए कौन है। इनको सबसे पहले भारत में नोबेल पुरस्कार मिला है। कब की बात है? 1913 में मिला है। और क्षेत्र कौन सा था? तो वो साहित्य का क्षेत्र था, यानी कि साहित्य के क्षेत्र में इनको नोबेल पुरस्कार मिला। नाम क्या है, पहचानो ना। तो प्यारे बच्चों इनका नाम था रविंद्रनाथ टैगोर। क्या था बच्चों? रविंद्रनाथ टैगोर। इन्होंने तीन देशों का राष्ट्रगान लिखा है। इन्होंने तीन देशों का राष्ट्रगान, भारत का, श्रीलंका का और बांग्लादेश का, तीन देशों का राष्ट्रगान इन्हें लिखा है। 1913 में इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला है और भारत में सबसे पहले नोबेल पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में इन्हीं को मिला है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा बच्चों। अगला सवाल देखिए, भारत में नोबेल पुरस्कार विजेता वैज्ञानिक कौन थे? मतलब जो वैज्ञानिक रहे वो कौन थे? ये तो आपने बता दिया, सबसे पहले रविंद्रनाथ टैगोर को मिला, लेकिन वैज्ञानिक कौन थे? तो उनका नाम लिख लीजिएगा रमन साहब, सीवी रमन। कौन थे दोस्तों? सीवी रमन साहब को मिला था 1930 में। सीवी रमन साहब को मिला है 1930 में मेरे प्यारे साथियों। अगला सवाल देखिए, मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? थोड़ा तेज चलूंगा बच्चों क्योंकि सवाल तो 40 थे, मेरे पास मिनट बची है 10, मिनट बची है 10। बहुत बढ़िया बच्चों। तो ये कौन थे दोस्तों? ये थे आपके आचार्य विनोबा भावे। ये ध्यान रखना, विनोबा भावे की जब आप बात करते हैं तो एक आंदोलन लिख लेना, कई बार पेपर में पूछा गया भूदान आंदोलन। भूदान आंदोलन को चलाने वाले कौन थे? तो ये भी मेरे प्यारे बच्चों आपके कौन थे, आपको बता देना चाहता हूं, ये विनोबा भावे जी थे। ये भी कई बार पूछा गया है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये आया। चलिए, सर्दी लग रही है बेचारों को। स्टालिन पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? स्टालिन पुरस्कार प्राप्त करने वाले कौन थे दोस्तों? ये लिख लीजिएगा सैफुद्दीन किचलू साहब, सैफुद्दीन किचलू साहब। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, थोड़ा तेज चल देते हैं। गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? बताइए, गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो दोस्तों आपको बता दूं ये कौन थे आपके? रहमान साहब। ये कौन थे दोस्तों? ये थे आपके कौन? ए आर रहमान साहब। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, बताइए भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? ये सवाल आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मैं कह रहा हूं इस सवाल को आप वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट करके लिख लो कि भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे, बताओ बच्चों। अच्छा एक बात मुझे जरा ये बता दो, कितने बच्चे हैं जो थ्योरी पढ़ना चाहते हैं इतिहास की, थ्योरी पढ़ना चाहते हैं हिस्ट्री, कहानी की तरह जो कहानी सुनना चाहते हैं इतिहास की, वो कितने बच्चे हैं जल्दी से बताओ। अगर आप पढ़ना चाहते हो तो सभी बच्चे एक बार नाइन ए एम लिख दो, नाइन ए एम सभी बच्चे कि गुरुदेव हम इतिहास पढ़ना चाहते हैं, तो सभी बच्चे एक बार जरा नाइन ए एम लिखेंगे। मैं सुबह नौ बजे इतिहास की थ्योरी पढ़ाऊंगा कल से। कितने बच्चे हैं जरा मुझे बताइएगा, मैं सभी का कमेंट्स देखना चाहता हूं। एक बार सभी बच्चे के लिखेंगे नाइन ए एम अगर आप इतिहास पढ़ना चाहते हो थ्योरी के रूप में। ऐसा नहीं नाइन ए एम लिखो सभी बच्चे, नाइन ए एम सभी बच्चे लिखो। और कल से मैं इतिहास की पहली क्लास होगी, पहली। इतिहास कैसे पढ़ना चाहते हैं? आ, नहीं पढ़ूंगा तो बेटा घर रहना, मैंने कोई जबरदस्ती थोड़ी की दोस्त, मैं नहीं पढ़ूंगा गुरुजी, तो मत पढ़ना ना, दो बार घर रहना आराम से, सोना आराम से, तुम्हें नींद अच्छी लगती है, सोना मुझे भी अच्छा लगता है, जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनको भी अच्छा लगता है, लेकिन ये जिंदगी के दो साल ध्यान रखना, आने वाले पच्चीस साल तुम गुलाम बना के रख देंगे। अगर अब दो साल मेहनत ना करी ना तो बारह साल तुम्हें मेहनत कर, बारह घंटे तुम्हें काम करना पड़ेगा, ध्यान रखना, इतना बता रहा हूं तुम्हें मैं, ठीक है, मर्जी तुम्हारी दोस्तों। ये कौन थे आपके? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी थे, जिनको क्या मिला है प्यारे साथियों, आपको बता देना चाहता हूं, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को क्या मिला है? इनको भारत रत्न मिला है उन्नीस सौ चौवन में। अगला देखिए, आपका बता दूं मेरे प्यारे साथियों, भारत रत्न से सम्मानित प्रथम विदेशी नागरिक कौन थे? मतलब विदेशी व्यक्ति कौन थे जिनको क्या मिला हो, जिनको नोबेल पुरस्कार नहीं, भारत रत्न मिला हो, वो कौन थे, ये आपको बताना है। मैंने आपसे एक सवाल पूछा है, भारत रत्न से सम्मानित प्रथम नागरिक व्यक्ति कौन थे, जरा बताओ ना इन प्रश्नों के जवाब। अब हवा गुल हो गई आज के सवाल देखकर, अगर तुक्के वाले सवाल होते तो मारते आप सवाल। लिख लो, खान अब्दुल गफ्फार खान कौन थे बच्चों? खान अब्दुल गफ्फार खान, खान अब्दुल गफ्फार खान ये कहाँ के रहने वाले थे? तो ये भी लिख लो, ये पाकिस्तान के रहने वाले थे। कहाँ के गुरुजी? ये पाकिस्तान के रहने वाले थे, समझ गए ना आप। अगला देखिए, अगला सवाल है, ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय कौन थे? ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय कौन थे? तो बच्चों ये थे आपके कौन, आप लिख लीजिएगा, श्री शंकर कुरूप जी। मैं थोड़ा तेज चल रहा हूं, समय कम है। आईसीएस की परीक्षा में पास होने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? आईसीएस की परीक्षा में पास होने वाले प्रथम भारतीय कौन थे जिन्होंने आईसीएस की परीक्षा पास की थी, जो अंग्रेजों के समय हुआ करती थी। आज जैसे आप जानते हैं आईएएस की परीक्षा होती है, इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन सर्विस, लेकिन उस समय पर हुआ करती थी आईसीएस की परीक्षा। तो ये आईसीएस की परीक्षा को पार करने वाला, पास करने वाले पहले भारतीय कौन थे, जरा बताओ। अब बच्चों आपको बता देना चाहता हूं ये कौन थे दोस्तों, ये थे आपके टैगोर साहब। कौन थे आपके? ये थे आपके टैगोर साहब, सत्येंद्र नाथ टैगोर जी। सत्येंद्र नाथ टैगोर जी ने इस परीक्षा को पास किया था, सुभाष चंद्र बोस नहीं थे, उन्होंने तो बाद में की थी बेटा ये परीक्षा। अगला देखिए, अंतरिक्ष में पहुंचने वाला प्रथम भारतीय कौन था? अंतरिक्ष में पहुंचने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो दोस्तों आप अच्छे तरीके से जानते हैं ये कौन थे आपके दोस्त, राकेश शर्मा जी थे। ये कौन थे? राकेश शर्मा जी थे। अगला देखिए, इंग्लिश चैनल को पार करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? इंग्लिश चैनल को पार करने वाले अलग बात है, लेकिन तैर कर पार करने वाले कौन थे? तो भैया तैर कर पार करने वाले कौन थे दोस्त? ये थे आपके आ, आ जाओ अब तुम आ जाओ, आ जाओ बच्चों, आज तुम्हारे लिए कुछ स्पेशल होने वाला, कहाँ कब और कैसे? सर
हाँ, आज दो बजे आपके लिए कुछ स्पेशल होने वाला है आपका, और आप आपको तो सर आना ही पड़ेगा।
मैं भी आऊंगा। ऐसा क्या खास कर रहे हो?
सर खास ये है कि बच्चों को जो दिक्कत होती है ना आपका बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, पर्यावरण विज्ञान में, और हरियाणा वाले बच्चों को दिक्कत होती है हरियाणा जीएस में, तो ये सारी की सारी समस्या आज हो जाएगी सॉल्व।
बिल्कुल तो बच्चों अगर आप ये चाहते हैं कि देखिए आपकी जीएस अच्छी हो जाए, और जीएस में ही अपना जो साइंस है ना वो एक अलग वेटेज होता है यार।
साइंस का पोर्शन, हाँ।
ऐसा नहीं कि जीएस आप लोग तुम पढ़ लिए, हिस्ट्री पॉलिटी इकोनॉमिक्स ज्योग्राफी पढ़ लिया, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। जब तक आप साइंस और स्टेटिक जीके और करंट नहीं पढ़ते ना, तो आज के समय में सिलेक्शन होना बड़ा इंपॉसिबल है। तो साइंस की समस्या को दूर करने के लिए आज आप कितना भी जरूरी काम क्यों ना कर रहे हो, आज दो बजे जरूर जुड़े।
दो बजे।
मैं भी जुड़ूंगा, मैं भी लाइव रहूंगा। दो बजे आप मेरे साथ फिर से जुड़ेंगे। Thank you.
ठीक है सर, बाय।
तो बच्चों वो कौन थे साहब? ये थे आपके मिहिर सेन जी। ये कौन थे दोस्तों? मिहिर सेन। लिख लीजिएगा, ये भाई साहब तैर कर पार करने वाले थे, जिनका नाम था मिहिर सेन। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, बताइए भैया, पाक स्टेट तैराकी प्रतियोगिता जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? थोड़ा जल्दी चलो, समय का अभाव है, तीन मिनट बची है मेरे पास में। तो भैया जी ये कौन थे आपके? ये लिख लीजिएगा वैद्यनाथ साहब। ये कौन थे? वैद्यनाथ साहब। अगला देखो, बिना ऑक्सीजन, लो ये तो सवाल का साथ में आंसर भी आ गया बच्चों, सवाल के साथ में आंसर भी आ गया बच्चों। बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो सोरपा अंग दोरजी। लेकिन पहले ये बताओ, माउंट एवरेस्ट किस देश में पड़ती है? माउंट एवरेस्ट किस देश में पड़ती है और इसकी ऊंचाई कितनी है? जरा बताना बच्चों, माउंट एवरेस्ट किस देश में पड़ती है और उसकी ऊंचाई कितनी है, बताना बच्चों। माउंट एवरेस्ट किस देश में पड़ती है और इसकी ऊंचाई कितनी है? तो जब भी देश का नाम पूछा जाएगा तो आप लिख लीजिएगा, देश का नाम था दोस्तों नेपाल। क्या नाम है? नेपाल। और नेपाल में इसको सागर माथा के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? सागर माथा के नाम से जाना जाता है। अगर इसकी ऊंचाई की बात करें तो ऊंचाई बेटा इसकी 8,848 मीटर है, ये भी ध्यान रखना। अगला देखिए, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा बच्चों, भारत का प्रथम भ्रमण करने वाला प्रथम चीनी यात्री कौन था? तो चीनी यात्री आपको फोटो देख के भी लग रहा होगा ये कौन था, ये किसके दरबार में आया था, इनसे भी रिलेटेड मैं सवाल पूछूंगा। ये चीनी यात्री थे फाहियान साहब। ये कौन थे? फाहियान साहब थे। अगला देखिए, मुगल दरबार में आने वाला प्रथम यात्री कौन था? प्रथम अंग्रेजी यात्री कौन था बेटा, उसका नाम बताइएगा। कैप्टन हॉकिंस था क्या? सर थॉमस रो थे क्या? कौन थे बच्चों बताइएगा जरा। मुगल दरबार में देखिए, अगर मैं मुगलों की बात करूं तो आप अच्छी तरीके जानते हैं कि 1526 से लेकर अठारह तक भारत में कौन रहे हैं? 1526 से लेकर अठारह तक भारत में रहे हैं मुगल। कौन रहे मुगल, जिसमें पहला कौन था और लास्ट का कौन था जरा बताना। पहला कौन था और अंतिम कौन था जरा बताना बच्चों, दो प्रश्न पूछे हैं। पहला मुगल बादशाह और अंतिम मुगल बादशाह कौन थे जरा बताइएगा।
पहला मुगल बादशाह और अंतिम मुगल बादशाह कौन थे? तो पहले का नाम था बच्चों आप सभी जानते हैं बाबर। कौन था? बाबर। और अंतिम का नाम था बहादुर शाह जफर। बहादुर शाह जफर। ये दोनों पॉइंट लिख लीजिएगा, पहले का नाम बाबर था और अंतिम का नाम बहादुर शाह जफर था। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा मेरे प्यारे बच्चों, कैप्टन हॉकिंस आए थे बेटा। अगला देखिए, भारत आने वाला प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? भारत आने वाले प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अमेरिका के राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है बेटा पांच वर्ष। अमेरिका के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? पांच वर्ष होता है। पहला सवाल तो आप ये सुन लो, है ना। और दूसरा सवाल आपको बता दूं भैया, ये कौन थे बताइएगा। तो ये कौन थे? डेविड, ये कौन थे बच्चों? David Eisenhower. David Eisenhower. एक सवाल बताएंगे, अमेरिका में एक व्यक्ति कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है? अमेरिका में एक व्यक्ति कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है? जवाब है क्या आपके पास कि अमेरिका में एक व्यक्ति कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है? अमेरिका में एक व्यक्ति कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है, जरा बताना। अमेरिका में एक व्यक्ति कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है? तीन बार, चार बार, पांच बार, छह बार, बताइए जरा। तीन बार, चार बार, पांच बार, छह बार, कितनी बार बन सकता है? अमेरिका में कोई व्यक्ति कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है? तो गधे वाली बात मत करो, गधे वाली बात बिल्कुल नहीं। ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, सिर्फ दो बार। कितनी बार? दो बार बनेगा बच्चों। अब पहले तो ये बताओ कि आज की क्लास कैसी लगी। पीडीएफ चाहिए तो ऑफलाइन कमेंट्स कर दीजिएगा, इसकी पीडीएफ आपको अवेलेबल करा दूंगा। और सुबह नौ बजे इतिहास की क्लास चलेगी, वहां जरूर जुड़िएगा। सबसे पहले आप मुझे ये बताओ मेरे दोस्तों, आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी ऐसी मैं उम्मीद कर रहा हूँ। अगर आप लोग मेरे साथ जुड़ना चाहते हो, जैसे दिल्ली पुलिस का मैं स्पेशल बैच पढ़ा रहा हूँ सुबह नौ बजे, आप दिल्ली पुलिस में जुड़ना चाहते हो या फिर बच्चों एमटीएस में मेरे साथ जुड़ना चाहते हो, सीएचएसएल में जुड़ना चाहते हो, तो एक मिनट का आपका समय लूंगा और मुझे बताइएगा जरा बच्चों। देखिए आपको क्या करना, अगर आप मेरे साथ सीएचएसएल वाले बच्चों से बात कर रहा हूँ तो सीएचएसएल वाले बच्चों क्या करना, गूगल पे जाइए, अड्डा 247 लिखिए, हमारी वेबसाइट ओपन हो जाती है। आप जैसे ही वेबसाइट ओपन करते हैं तो बच्चों वेबसाइट ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पे लिखा आता है ऑल कोर्स, इसे सेलेक्ट करना है। कर लिया ऑल कोर्स सेलेक्ट आपने, और जैसे ही आप ऑल कोर्स सेलेक्ट करेंगे तो एसएससी पे आ जाओ। यहाँ लिखा है एसएससी सीएचएसएल है, सीएचएसएल, आप सीएचएसएल को सेलेक्ट कर लो बेटा। तो ये जो सीएचएसएल का बैच है, देखिए आपको बता दूं, जहां पे आपको tier first and tier second, tier second दोनों की तैयारी आपकी हो जाएगी, वो है ये वाला बैच। टीयर फर्स्ट और टीयर सेकंड दोनों की तैयारी आपको हो जाएगी। अगर आप यहाँ जाके <clears throat> अगर आप <clears throat> यहाँ जाके क्या करेंगे, कोड यूज करते हैं वाई तीन सौ सड़सठ, वाई थ्री सिक्स सेवन जैसे ही आप यूज करते हैं तो तुरंत ये आपको नौ सौ उन्नीस रुपए का मिल जाएगा। टीयर फर्स्ट और टीयर सेकंड दोनों की तैयारी हो जाएगी।
हाँ बोल दिया है, अब एक बार फिर लास्ट में बोलेंगे उनको। लो जी मालिक। बच्चों अभी तुम्हें थोड़ी देर पहले हमने बताया था कि अभी जैसे ही मैं ये क्लास एंड करूंगा तुरंत आपको दूसरे वाले सेशन में आना है जहां पे मैं खुद लाइव रहूंगा। वो सेशन कौन सा होगा ये भी मैं आपको बता दूं। एक जीएस की जो आपकी सबसे बड़ी समस्या है उस समस्या का समाधान हम लोग करेंगे आज आपके लिए। जीएस वो रामबाण, वो एक इकट्ठा कहते हैं ना, जीएस तो बहुत सारी आपको मार्केट में किताबें मिल जाएंगी, लेकिन एक ऐसा कलेक्शन जहां आपकी जीएस की संपूर्ण तैयारी हो जाए, वो आपको अभी मात्र पांच मिनट बाद हम लोग जुड़ रहे हैं दूसरे इवेंट में, ठीक है। इसका वो लगा दो सर उधर तब तक। तो बच्चों आपने क्या करना है, ये बैच आप लोग परचेज करेंगे, मैंने बता दिया है। स्पेशल एक दिल्ली पुलिस का बैच जो मैं आपके लिए लेकर आया हूं, सुबह नौ बजे से वो क्लास स्टार्ट हो रहा है। आप लोगों ने अच्छा प्यार दिया, आज की पहली क्लास थी, आज से शुरुआत करी हमने वो। तो बच्चों <coughs> आप क्या करेंगे, देखिए ऑल कोर्स को सेलेक्ट करो, एसएससी पर आ जाओ, और अगर मैं बात करूं दिल्ली पुलिस, ये रहा दिल्ली पुलिस बच्चों, दिल्ली पुलिस का बैच ये आपका 16 जनवरी से स्टार्ट हो चुका है। अगर आप लोगों ने अभी तक अपना एनरोल ना किया हो तो फटाफट एनरोल कर लीजिएगा ये बैच। अगर आप यहां जाके कोड लगाते हैं वाई तीन सौ सड़सठ, आपने कोड यूज करना वाई तीन सौ सड़सठ, और तुरंत ये बैच आपको नौ सौ उन्नीस रुपए का मिल जाएगा। यानी कि दिल्ली पुलिस की तैयारी आप लोग तुरंत यहां पे कर सकते हैं। और दिल्ली पुलिस की एक ऐसी वैकेंसी होती है बेटा, आ, जितनी भी स्टेट पुलिस की वैकेंसी आती है उन सब में मैं बेस्ट मानता हूं। दिल्ली पुलिस ऐसे स्टेट की नहीं होती है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट वाली है। मैं इसलिए बेस्ट आपको मानता हूं। देखिए मान लो अगर आपका सिलेक्शन यूपी पुलिस में हो जाता है, आज आप मेरठ हैं, कल मुरादाबाद है, हो सकता है फिर कहीं और कहीं आपको डिस्ट्रिक्ट में भेज दिया जाए। लेकिन अगर आप दिल्ली पुलिस में सिलेक्शन लेते हैं तो जब तक तुम लोग रिटायरमेंट लेंगे, जिस दिन से सिलेक्शन होगा रिटायरमेंट तक आप दिल्ली पुलिस दिल्ली में ही रहेंगे। अब हम बात करते हैं प्यारे साथियों एक बहुत बड़े इवेंट के बारे में जो मैं चर्चा कर रहा था आपसे। अभी दिल्ली सॉरी अभी जैसे हमारी क्लास खत्म होगी दो मिनट बाद हम लोग पहले शुरू करते हैं ना, दो मिनट पहले कोई दिक्कत थोड़ी होगी। अभी दो मिनट बाद में हम लोग एक बुक लॉन्च कर रहे हैं बच्चों, क्या कुछ खास होने वाला है उसमें आपको बताऊंगा बेटा उस वाले इवेंट में। तो आप सभी प्रॉमिस करो, जितने भी बच्चे मुझे यहां सुन पा रहे हो, अपने जीवन के 10 मिनट जो सबसे अमूल्य आपके लिए आज हैं, ये निकालकर आप उस क्लास में आप जरूर पहुंचेंगे, ठीक है। मैं दिखा देता हूं एक बार ये कौन सा है। आपको कुछ नहीं करना दोस्तों, आपको कुछ नहीं करना, गूगल पे सॉरी यहां जाइए और यहां लिखो
गूगल वो यूट्यूब ऊपर ऊपर है।
बच्चों देखो कौन सी क्लास की मैं बात कर रहा हूं, ये देखो जरा एक मिनट, मैं किस क्लास की बात कर रहा हूं जरा देखिएगा, ये लाइफ में आ जाएगा ना
हाँ हाँ नीचे नहीं वही आ जाए होम पे और नीचे और नीचे। क्या ढूंढ रहे हैं इसमें हम लोग?
को यहाँ पे, मतलब अब यहां से क्लास को।